हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का TS Education Center में। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम जानेंगे सामान्य ज्ञान के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न और उत्तर जो आपके सभी एग्जाम्स के लिए महत्वपूर्ण है। तो चलिए फ्रेंड्स, शुरू करते हैं आज का वीडियो। आज का पहला क्वेश्चन है, राजघाट किसकी समाधि स्थल है? इसका सही answer है राजघाट महात्मा गांधी की समाधि स्थल है। अगला क्वेश्चन है, शांतिवन किसकी समाधि स्थल है? इसका सही answer है शांतिवन जवाहरलाल नेहरू की समाधि स्थल है। अगला क्वेश्चन है, शेर ए कश्मीर किसे कहा जाता है? इसका सही answer है शेर ए कश्मीर शेख अब्दुल्लाह को कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है, गुजरात के जनक किसे कहा जाता है? इसका सही answer है गुजरात के जनक रविशंकर महाराज को कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है, गोल्डन ग्लोब अवार्ड जीतने वाले प्रथम भारतीय कौन है? इसका सही answer है गोल्डन ग्लोब अवार्ड जीतने वाले प्रथम भारतीय ए आर रहमान है। अगला क्वेश्चन है, क्रिश्चियन साइंस मॉनिटर किस देश की समाचार पत्र है? इसका सही answer है Christian Science Monitor Boston USA की समाचार पत्र है। अगला क्वेश्चन है, दक्षिण अफ्रीका की कितनी राजधानियां हैं? इसका सही answer है दक्षिण अफ्रीका की तीन राजधानियां हैं। पहली राजधानी केप टाउन दक्षिण अफ्रीका की विधायी राजधानी है, जबकि प्रिटोरिया प्रशासनिक राजधानी व ब्लोएमफोंतेइन न्यायिक राजधानी है। अगला क्वेश्चन है, चीन कितने देश की सीमा को स्पर्श करती है? इसका सही answer है चीन चौदह देश की सीमा को स्पर्श करती है। अगला क्वेश्चन है, उत्तरी ध्रुव की खोज किसने की थी? इसका सही answer है उत्तरी ध्रुव की खोज रॉबर्ट पियरी ने उन्नीस सौ नौ ईस्वी में की थी। रॉबर्ट पियरी अमेरिकी खोजकर्ता और अमेरिकी नौसेना अधिकारी थे। अगला क्वेश्चन है, नाइजीरिया के आतंकवादी या उग्रवादी संगठन का क्या नाम है? इसका सही answer है नाइजीरिया के आतंकवादी या उग्रवादी संगठन का नाम बोको हरम है। अगला क्वेश्चन है, इकांथा फ्रीडम पार्टी किस देश की राजनीतिक दल है?
इसका सही answer है इकांथा फ्रीडम पार्टी दक्षिण अफ्रीका की राजनीतिक दल है। अगला question है, रिसर्च एंड एनालिसिस विंग यानी अनुसंधान और विश्लेषण स्कंध किस देश की गुप्तचर संस्था है? इसका सही answer है research and analysis wing Bharat की गुप्तचर संस्था है। इसकी स्थापना 21 सितंबर उन्नीस सौ अड़सठ ईस्वी को की गई थी और इसका मुख्यालय नई दिल्ली में है। अगला question है, विश्व का सबसे बड़ा पुस्तकालय कौन सा है? इसका सही answer है विश्व का सबसे बड़ा पुस्तकालय द लाइब्रेरी ऑफ कांग्रेस है। इसकी स्थापना सन 1800 ईस्वी में वाशिंगटन यूएसए में की गई थी। अगला question है, विश्व की सबसे व्यस्त नहर कौन सी है? इसका सही answer है विश्व की सबसे व्यस्त नहर कील नहर है, जो जर्मनी के श्लेस्विग होल्स्टीन में स्थित है। अगला question है, गुट निरपेक्ष आंदोलन का प्रथम सम्मेलन का आयोजन कहाँ हुआ था? इसका सही answer है गुट निरपेक्ष आंदोलन का प्रथम सम्मेलन का आयोजन बेलग्रेड में हुआ था। यह उन्नीस सौ इकसठ ईस्वी में यह आयोजन हुआ था और इस सम्मेलन में दुनिया के 25 देशों ने भाग लिया था। अगला question है, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष यानी आईएमएफ की स्थापना कब हुई थी? इसका सही answer है अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष की स्थापना 27 दिसंबर 1945 ईस्वी में वाशिंगटन अमेरिका में हुई थी। अगला question है, एम्स का फुल फॉर्म क्या होता है? इसका सही answer है एम्स का full form All India Institute of Medical Science यानी अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान है। अगला question है, Mahatma Gandhi non violent power in action किसकी रचना है? इसका सही answer है Mahatma Gandhi non violent power in action Denis Dalton की रचना है। अगला question है, गायिका निर्मात्री लता मंगेशकर को दादा साहब फाल्के पुरस्कार से कब सम्मानित किया गया? इसका सही answer है गायिका निर्मात्री लता मंगेशकर को दादा साहब फाल्के पुरस्कार से उन्नीस सौ नवासी ईस्वी में सम्मानित किया गया। अगला question है, उन्नीस सौ उनतीस में खुदाई खिदमतगार का आयोजन किसने किया था? इसका सही answer है उन्नीस सौ उनतीस में खुदाई खिदमतगार का आयोजन खान अब्दुल गफ्फार खान ने किए थे। फ्रेंड्स, अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और अपने दोस्तों में वीडियो को शेयर भी करें।